Good morning 6th class, I am Ruchy Bhutta, your math teacher. In last class, we had done exercise 13.1, question number 19. Now we will continue question number 20. Question number 20 में बेटा, सब में आपने X की value निकान नहीं है, यह X है. सबसे पहले हम यह वला triangle लेंगे, triangle A, D, C. इसमें C point में बेटा, यह X, G triangle है. B पे साइन बना हुए है न, it means यह 90 degree का एंगल है. ठीक है? और यह भी पूरा आपका 90 degree का एंगल है, A पे. यह भी 90 degree का है. यह 90 degree, 90 degree, यह पूरा 90 degree. triangle A, D, C में यह exterior angle है, interior opposite angle है. exterior angle में से interior opposite angle minus कर दीगे, तो यह A आ जाएगा. ठीक है, पहले हमको यह निकालना है. 120 degree, exterior angle है. एंगल A, D, C, 90 degree हमें गेवाने. हमने D, A, C निकालना है, A point B जाएगल है. 120 में से 90 minus कर दे 30 degree आ गया. हमने क्यों minus किया? क्योंकि exterior angle property है. उसके बाद, intra angle A, D, B में, A, D, B हमारा 90 degree का एंगल है, पूरा. ठीक है, फिर हमें निकालना है, angle D, A, B. यह ना देखों, यह पूरा 90 है. यह हमने निकाल दिया, minus करके, यह आगया आपका 30. अब हम यह वला निकाल रहे हैं. यह पूरा 90 है, 90 में से 30 minus कर देंगे, तो यह आजाएगा आपका 60. और यह भी आपको 90 की बना है. ठीक है, 90 में से 30 minus कर दिया, तो आगया 60. अब हमें X निकालना है. 90 और 60, दोनों को plus किया, plus करके 150 आगया, फिर 180 में से minus कर देंगे, angle some property है, तो X आजाएगा हमारा 30D. second question में हमें यह निकालना है, exterior angle है, interior opposite angle है, exterior angle में से बेटा, interior opposite angle में minus करते हैं, तो आजाते हैं हमारा X. inter angle ABC, angle B हमें 40 degree given है, angle CAD 70 degree है, exterior angle है, यह दोनों angle हमें given है, हमने X निकालना है, exterior angle में से interior opposite angle माइनस कर दिया, तो आजाएगा X 30 degree, exterior angle property है. third question है, third में देखो, inter angle ABC, यह देखो जो C पे sign है न, यह 90 degree का angle है, और यह 50 है, X हमें निकालना है, दोनों को plus करो, 180 में से माइनस कर दो, inter angle ABC, angle A 50 degree, और angle C 90 degree हमें given है, X निकालना है, 90 और 50 यह दोनों को plus किया, 140, 180 में से 140 माइनस कर दिया, तो 40 degree आ गया, ठीक है, angle sum property, इसलिए हमने 180 में से माइनस किया, फूर्थ पार्ट में दिखो, triangle ABC, यह 50 है, यह BX है, यह BX है, हमें X निकालना है, और तिनों का sum 180 है, inter a, b, c, angle 50 degree given है, angle A, angle B, angle C, तिनों का sum 180 है, A हमें 50 degree है, यह X है, और यह X है, X और X to X, यह 50 वहाँ जाके माइनस हो जाएगा, 130, X निकालना हमें 65, यह दोनों angle, यह भी 65 है, फिफ्थ पार्ट में आपको X निकालना है, ठीक है, अब C पे दिखो, 110 का angle है हमारा, यह 110 है, यह 110 है, यह पूरा हमारा linear pair है, 180 में से 110 माइनस कर देंगे, तो यह आ जाएगा आपका 70, इंटर एंगल ABC, एंगल B 30 degree, और एंगल BCD 110 degree, एकस्टिरियर एंगल यह दोनों angle हमें गेवान है, एंगल BC यह निकाल रहे है, C का interior angle, 180 में से माइनस कर दिया, 110, 70 आ दिया, 180 में से क्यों माइनस किया, क्योंकि दोनों आखके linear pair है, फिर X निकालना है, exterior angle है, interior opposite angle के sum के equal, दोनों को प्लस किया, exterior angle property, यह देखो, exterior angle निकालना था, interior opposite angle के दोनों के sum के equal होता है, शिक्स्त में, triangle ABC में, यह 50 है, यह देखो, यह जो sign बना होता है न, यह 90 कर, 90 और 50 यह निकालना है आपको X, अब यह कौन सा angle है, exterior angle, exterior angle is the sum of interior opposite angle, intra angle ABC, angle A 50 degree और angle B 90 degree, दोनों एंगल हमें कीवन है, हमने X निकालना है, X exterior angle है, दोनों को प्लस कर दिया, 50 प्लस 90, 140, exterior angle property, question number 20, complete करना है, exercise 13.1, complete करने हैं बिदा, ओके, thank you.